जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ ओम क्रीम कालिकाय नमः। इस मंत्र का जाप जो व्यक्ति करता है वो कान खोल के सुन ले कि आपके जीवन में क्या होता है इस मंत्र का जाप करने से। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे माता काली के सबसे ज़्यादा पावरफुल मंत्र के बारे में, जो आपको सामने स्क्रीन पे दिख ही रहा है। और आज के समय में इस मंत्र का जाप नब्बे परसेंट लोग अपने घर में करते हैं, चाहे घर में करें, चाहे चलते फिरते करें, चाहे सोते लेटते बैठते उठते कैसे भी करें, लेकिन लोग इस मंत्र का जाप सबसे ज़्यादा कर रहे हैं। और इस मंत्र के फ़ायदे भी उनको बहुत हो रहे हैं। और साथ में अगर वो कोई भी अरदास या मनोकामनाएं माता के आगे रखते हैं तो वो भी उनकी जल्दी पूरी होने लगती है इस मंत्र के ज़रिए से। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगी ओम क्रीम कालिकाय नमः मंत्र को जपने से आपके जीवन में क्या होता है, क्या-क्या चीज़ें घटित होती हैं और कैसे आपको इस मंत्र का जाप ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए और ये मंत्र सिद्ध करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इस मंत्र को लेके कई सवाल आप लोगों के मन में उठते हैं, तो आज मैं उनको क्लियर करने वाली हूँ। तो आपको क्या करना है, वीडियो को देखना है लास्ट तक, तभी आपकी समझ में आएगा। और बताने से पहले मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। अधिकतर करके नब्बे परसेंट लोग इस मंत्र का जाप करते हैं और ये माँ काली का सबसे प्रिय मंत्र है। मतलब हम तो इसका जाप कर ही रहे हैं, लेकिन माता काली का भी खुद ही ये प्रिय मंत्र है। और माँ काली इस मंत्र के जरिए से आपकी हर इच्छाएं भी पूरी करती है। लेकिन कोई व्यक्ति इसको अलग तरीके से जपता है तो कोई व्यक्ति अलग तरीके से जपता है। सब अपने घर में इस मंत्र का जाप अलग-अलग तरीके से जपते रहते हैं, जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगर आप इस मंत्र को इस तरीके से जपेंगे जैसे मैं वीडियो में बताऊंगी तो और भी जल्दी आपको इसका चमत्कार दिखने शुरू हो जाते हैं और आपको हर चीज़ में फ़ायदे भी मिलते हैं। पहली बात तो देखिए, जो व्यक्ति इस मंत्र का जाप करता है वो नीचे कमेंट में जय माँ काली जरूर लिख देगा और अगर कुछ पूछना चाहता है तो कमेंट करके पूछ भी सकता है।
देखिए, इस मंत्र का जाप करने से हमें बहुत फ़ायदे होते हैं और बहुत नुकसान भी होते हैं। दो तरीके से हमें इस चीज़ के फ़ायदे भी होते हैं और नुकसान भी होते हैं। फ़ायदे क्या होते हैं? जैसे आपके घर में कोई बुरी शक्ति का वास हो या किसी ने कहीं से आपके ऊपर जादू टोना, तंत्र क्रिया, ये सब चीज़ें करा रखी हो या आपके घर में करा रखी हो, तो आप इस मंत्र को जपना शुरू करते हैं तो आपको इस मंत्र के ज़रिए से इन सब चीज़ों से छुटकारा मिलता है। आपके घर में कोई भी बुरी शक्ति हो, कितनी भी शक्तिशाली हो, कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, जब आप ये मंत्र जपना शुरू करते तो वो आपके घर में कदम तक नहीं रख सकती। इस चीज़ का आपको फ़ायदा होता है। दूसरी चीज़ का ये फ़ायदा होता है, जैसे आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास नहीं है, लक्ष्मी माता यानी पैसा आता है आपके पास बहुत, लेकिन जिस चीज़ में हम लगाना चाहते हैं वो चीज़ तो होती ही नहीं है, पैसा कहीं और आलतू फालतू चीज़ों में चले जाता है। तो इस चीज़ से भी आपको छुटकारा मिलता है। इस मंत्र के ज़रिए से माँ काली आपके घर में माता लक्ष्मी और गणेश जी को विराजमान करती है, जिनकी वजह से आपके घर में कभी भी जीवन में पैसे की कमी नहीं रहती है और पैसा आपके पास खूब रहता है। और इस चीज़ का भी आपको फ़ायदा होता है, जैसे माँ काली की कृपा प्राप्त करनी हो या माता की शक्ति प्राप्त करनी हो या फिर माता की सवारी प्राप्त करनी हो, तो यदि हम इस मंत्र का जाप करना शुरू करें तो हमें माता की शक्ति भी प्राप्त हो जाती है, सवारी भी प्राप्त हो जाती है और माँ काली की कृपा भी मिल जाती है। इस चीज़ के भी आपको इस मंत्र के फ़ायदे होते हैं। और आपको साथ में इस मंत्र का जाप कैसे करना चाहिए, देखिए कभी भी आप इस मंत्र का जाप कीजिए तो रुद्राक्ष की माला से कीजिए, क्योंकि रुद्राक्ष की माला में साक्षात भगवान शिव और माता दुर्गा का वास होता है। तो रुद्राक्ष की माला से अगर आप कोई भी मंत्र जपते हैं तो उसको सेकंड नहीं लगता उसको सिद्ध करने में, ठीक है। और जितना आप रुद्राक्ष की माला से जाप करोगे तो रुद्राक्ष की माला पे भी आपके देवी देवता बैठते हैं आके, जैसे कि माँ काली, भगवान शिव, जिस जिसके देवी देवता के मंत्र के आप जाप करते हो वो भी आपकी माला पे आके विराजमान होते हैं। और देखिए, जब भी आप रुद्राक्ष की माला से इस मंत्र का जाप करते हैं, साथ में आपको सबसे पहले एक नींबू काट के इस मंत्र के नाम का देना चाहिए। जब भी जाप करते हैं अपने पास नींबू काट के रखो और दो लौंग रखो और साथ में एक दिया छोटा सा जला लो, फिर बैठ के आराम से इस मंत्र का जाप करो और देखो कि रोज़ाना आपके काम कैसे सफल होंगे, कैसे आपको वो मिलेगा जो आप पाना चाहते हैं। जिस चीज़ में आपने हाथ रख दिया वो चीज़ आपको मिलती ही मिलती है इस मंत्र के ज़रिए से। ये इतना ज़्यादा पावरफुल मंत्र है। और इसके नुकसान ये होते हैं कि कुछ लोग, मैंने देखा है, जैसे टॉयलेट में बैठे हैं, वहाँ बैठे बैठे इस मंत्र को जप रहे हैं, तो ये गंदगी मत फैलाओ। आप कभी भी मंत्र जपो अपने घर में, मंदिर में बैठ के जपो, ऐसी गंदी जगहों पे मत जपो।
दूसरी चीज़ मैंने देखा है लोगों के घर में किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसको पता नहीं होता तो वो क्या करता है कि ये मंत्र जब भी जपता रहता है। तो मृत्यु के समय भी आपको मंत्र नहीं जपना चाहिए, क्योंकि मृत्यु के समय आपके घर में कोई भी शुभ काम यानी पूजा पाठ से रिलेटेड कोई भी काम नहीं किया जाता तो आपको इस समय भी नहीं करना चाहिए। अगर आप कर भी देते हैं तो आपको इसके नुकसान भी कई होते हैं। आपके जीवन में जो बदलाव आता है सब पहले जैसा होने लगता है, जो आपके साथ पहले होता था वही होने लगता है। और तीसरी चीज़, आपके घर में कोई भी जच्चा हो तो उस समय भी आपको ये मंत्र नहीं जपना चाहिए। और पीरियड से जो लेडीज़ें होती हैं उनको भी ये मंत्र उस समय पे नहीं जपना चाहिए। ठीक है, तो आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी इस मंत्र से होते हैं और इस मंत्र के फ़ायदे भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो आप गलती करोगे तो नुकसान भी होगा, सही तरीके से जपोगे जैसे मैंने बताया है तो आपको फ़ायदे ही फ़ायदे होंगे। तो अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आपकी मनोकामना पूरी।